सुबह का समय था, पहाडों के पीछे से सूरज छाक रहा था, दस वर्ष का बिशन घर से बाहर निकल आया, वो रोज इसी समय इसी रास्ते से कर्णल दत्ता के फार्म हाउस पर जाता है, कर्णल दत्ता की पत्नी पढ़ाई में उसकी मदद करती है, फार्म से लगे सेबों के बाद में कीत नाशक दवा का छुड़काव हो रहा था, और बहुत तड़के काम शुरू हो जाता था, बिशन पगडण्डी से अभी सड़क तक आही रहा था, क्यू उसे गोली चलनी की आवाज सुनाई दी, उसने इधर उधर देखा, कोई भी दिखाई नहीं दिया, वो कुछी दूर चला था, क्यू उसे फिर गोली चलनी की आवाज सुनाई, इस बार एक नहीं, दो तीन गोलियां एक साथ ही चली थी, गोलियों की आवाज से पूरी घाटी गूंच गए, पंची घबरा गए, आस्मान में गोल गोल चक्कर काटनी लगे, पिशन सहम कर पिड़ों की आड में चिपकर खड़ा हो गया, पिशन जहां खड़ा था, वहीं चुप चाप खड़ा रहा, उसे वहां से सीड़ी नुमा खेत और फलों के बाग साफ दिखाई दे रहे थे, हेतों में काम करते हुए किसान भी दिखाई दे रहे थे, फसल तयार खड़े थी, सुभे की हलकी धूट में खेत सुनहरे दिखाई दे रहे थे, पिशन अभी सोची रहा था के, गोली किसने और क्यूं चलाई होगी, कि तभी एक और गोली की आवाज आई, एकाई विशन को बूली चलने का कारण समझ में आ गया, जब फसल पक जाती है, तब गेहूं के खेतों में दाना चुबने धेरों तीतर आ जाते हैं, शिकारी इस बात को जानते हैं, इसलिए वे सुबह सुबह ही तीतर मारने चले आते हैं, पिछले साल भी शिकारियों ने इसी तरह वहाँच से तीतर मारे थें, कुछ तीतर तो वे उठा ले गए, बाकी को वही छोड़ गए, खेतों को काटते समय किसानों को बहुत से मरे और जखमी तीतर मिले, बिशन ने सोचा, इतना दुख पहुचाने वाला काम करते हैं ये शिकारी, वो समझ गया कि शिकारी ही तीतरों पर गोलिया चला रही है, इसलिए वो पेडों के बीच से निकल कर खेतों के किनारे किनारे चलने लगा, वो चलते चलते सोच रहा था कि इन शिकारी को तो सबक सिखाया जाना चाहिए, लेकिन उन्हें कैसे सबक सिखाया जाए ये उसकी समझ में नहीं आ रहा था, तब ही उसके पाउं के पास सरसरा हरसी हुए, उसने देखा एक घायर तीतर गेवूं की बालियों के बीच फ़सा छट पटा रहा है, विशन वहीं घुटनों के बल पैठ गया, उसने घायर तीतर को पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया, आजा, आ, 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 आजा, लेकिन घबराया हुआ तीतर छिटब कर खेट के और अंदर चला गया, पिशन जानता था कि शिकारी इस तीतर को ढूंट नहीं पाएंगे और खायर तीतर यहीं तड़प तड़प कर मर जाएगा, उसने स्वेटर उतारा और मौका देखकर तीतर पर डाल दिया, तीतर स्वेटर में फाज गया तो बिशन ने उसे पकड़ लिया, बिशन ने उसे अपने सीने से चुपा लिया, और खेप में से निकल कर पहाड़ी की ओर भागने लगा, वो इतना तेज चल रहा था, मानों उसके पंक लग गए, करनल तता के घर के रास्ते में एक तरफ गेहूं के खेट थे, और दूसरी तरफ कटीले तारों की बार, पिशन बैसे तो कटीले तारों की बार में से होकर निकल सकता था, पर अंतु इस समय वो दोनों हाथों से तीतर को पकड़े हुए था, तीतर को संभालना बहुत जरूरी था, इसलिए वो खेटों के साथ साथ छिप छिप कर चलने लगा, ताकि शिकारी उसे देख न ले, वो कुछी दूर गया कि पीछे से भारी सी आवाज आई, लेकिन विशन नहीं रुका, वो चुप चाप चलता रहा, उस आदमी ने दुबारा चिला कर कहा, तक तक विशन कटीले तारों के पास आ गया था, उसका दिल तेजी से धड़कने लगा, आगे बढ़ना मुश्किल लग रहा था, लेकिन फिर भी वो रुका नहीं और नहीं उसने कोई जवाब दिया, तभी पिशन को खारी भरकम जूतों की आवाज सुनाई दी, जो तेजी से उसके पास आती जा रही थी, पीछे से आ रहा शिकारी गुस्सी मी जोर-जोर से चिला रहा था, पिशन के लिए आगे निकल भागने का रास्ता नहीं था, अगर वो सरक से जाता तो शिकारी को साफ दिखाई दे जाता, इसलिए उसने खेतों के छोटे रास्ते से जाना तै किया, खेतों से आगे के रास्ते में काटे दा ज़ाडिया थी, दिशन उसी रास्ते पर घुटनों के बल चलने लगा, बहुत संभलकर चलने पर भी उसके हाथ पाउं पर काटों की बहुत सी खरोचे उभर आई, खरोचों से खोन भी निकलने लगा, उसकी कमीज की एक आस्तिम भी भट गई, वो जानता था कि कमीज भटने पर उसी मा से डाट खाने पड़ेगी, पर बिशन को इस बात का संदोश था कि वो अब तक बीतर की जान बचाने में काम्याब रहा, जारी से बाहर आकर वो सोचने लगा के, कैसे बाहरी के कोले से फिसलकर नीचे पहुचा जाएं। लेकिन उस कोने में घास बहुत जादा थी और ओस के कारण फिसलन भी। बिशन ठक कर वही एक किनारे बैठ गया। अभी वो बैठा ही था कि उसे पाउं की आहट सुनाई थी। आहट सुनते ही वो उठकर दोड पड़ा। दोड़ते दोड़ते वो आधी पहाड़ी पार कर चुका था। उसके कपड़े बसीने से तर बतर हो गये। फिर भी वो रुका नहीं और किसी तरह करनल दत्ता के फार्म हाउस के पिछवारे पहुची गया। पिछवारे दर्वाजा खुला था। उसने तार के पेड़ का सहारा लिया और फार्म हाउस के अंदर पहुच गया। तीतर को वो बड़ी साफधानी के साथ अपने सीने से लगाए हुए था। फार्म हाउस में खामोशी थी। बस रसुई घर से प्रशर कुकर की सीची की आवाज आ रही थी। मुर्गया अभी अपने दड़बे में थी। और गुलाब चंद सामने का बरामदा साफ कर रहा था। अचानक करनल सहाब का एलसेशियन कुट्ता जोर जोर से भौकने लगा। वो किसी अजनबी को देखकर ही इस तरह भौकता है। पुशन समझ गया के शिकारी इधर ही आ रहे है। उसने इधर उधर देखा ताकि वो तीतर को कहीं अच्छी तरह से छिपा सके। इनकोर शेट के नीचे बहुत सारा कबार बड़ा था। उसी में एक टूटी टोकरी बिशन को दिखाई दे गई। ये ठीक है। सूचते वे उसने तीतर को टोकरी में रखकर स्वेटर से ढख लिया। घायल टीतर घबराया हुआ था। इसलिए वो चुप चाप पढ़ा रहा। टीतर को छुपाने के बाद बिशन ने सोचा के अब बाहर चड़कर देखना चाहिए। पर वो शिकारियों के सामने भी नहीं पढ़ना चाहता था। इसलिए उसने छट पर चड़कर बैठना ठीक समझा। बिना सिड़ी के छट पर चड़ना उसके लिए बहुत आसान काम था। वो अकसर इस शेट की ढलवा छट के सहारे उपर चड़ जाता था। विशन लकडी के खंबे पर बंदर की तरह चलांग लगा कर लटक गया। और उपर की ओर खिसकते खिसकते छट बजा पहुचा। खप्रेल की धलावता छट थी। इसलिए वो जिमनी के पीछे छिपकर बैठ गया। ताकि वो किसी और को दिखाई न दे। लेकिन पूस्वयम सब कुछ देख सके। उसने देखा कि दो शिकारी इधर ही चले आ रहे हैं। और उनको देखकर करनल सहाब का एसेशन कुट्टा जोर जोर से भौक रहा है। करनल ने कुट्टे को डाटा। चुप रहो। पर वो न माना। पिछले दोनों पाओं पर खड़े हो वो उचल उचल कर ठाकने लगा। वे दोनों शिकारी करीब आ गए। तो करनल ने रौबदार आवाज में पूछा। कौन हो तुम। यहां किसले आए हो। तु साब हम शिकारी है। हाँ, हर साल यहां शिकार के लिए आते हैं। अच्छा, तो तुम ही लोगों की गोलियों की आवादे गूंज रही थी सुबह से। हाँ, हमारे पास लाइसेंस वारी बंदूखे हैं। हाँ, सरपंच मादो सिंग भी हमें जानता है। तो तुम हर साल तीतरों का शिकार करते हो। करनल ने मजाग सा उड़ाते हुए कहा। जी हाँ, तीतर भी मार लेते हैं कभी तभी। अभी अभी एक लड़का, हमारे शिकार तीतर को लेकर आपके यहाँ आज शिपा है। हम उसे ही ढूण रहे हैं। हाँ, अच्छा, तुम जो इतने सारे तीतर मारते हो, उनका क्या करते हैं। करनल सहाब ने पूछा। सीधी ची बात है सहाब, खाते हैं। हाँ, दूसरे शिकारी ने जवाब दिया। फिर कुछ रुख कर बोला, आप तो उस लड़के को ढूड़वा दिये सहाब। हाँ, सहाब, वो इधारी कहीं चुप गया है। करनल तत्ता ने उनकी बात पर कोई ध्यान नहीं दिया। और गुसे से कहा, वैसे हो तुम लोग, हर साल आकर इतने तीतर मार डालते हो। कुछ को खा लेते हो, और बाकी को खायल करके यहां तड़प तड़प कर मरने के लिए छोड़ जाते हो। करनल तत्ता के बात सुनकर वे दोनों कुछ खबरा गए। उन्हें उमीद नहीं थी कि करनल इस तरह उन्हें डाट देंगे। करनल तत्ता ने उन्हें इतना ही कहकर नहीं छोड़ा। आगे बोले। पक्षियों को मारने और उससे ज्यादा उन्हें खायर करके छोड़ जाने में तो कोई बादुरी नहीं है। अब तुम दोनों यहां से जा सकते हो। यहां तुम्हारा कोई तीतर वितर नहीं है। अब जाते क्यों नहीं? खरने क्यों हो। जाओ यहां से। बिशन चिमनी के पीछे से सब देख और सुन रहा था वे दोनु शिकारी बिना कुछ बोले मुड़े और वापस चल दिये करनल दत्ता ने गुलाब चंद से दवाई छड़कने वाली मशीन लाने को कहा तभी बिशन चपर से शेट पर होता हुआ नीचे पूद पड़ा उसने तीतर को उठा लिया और घर में घुसते ही मालकिन को पुकारने लगा बहुजी बहुजी जल्दी आईए यह बहुत जख्मी है आकर इसे देखिए बिशन की आवाज सुनकर कर्णल दर्ता भी अंदर जा पहुचे और बोले अच्छा तो तीतर चुराने वाला लड़का तू ही था हाँ क्या करता बाबुजी इसे बहुत चोट लगी है अगर मैं ना लाता तो यह मर जाता अब तू इसका क्या करेगा इसे पालूंगा बाबुजी विशन ने कहा कर्णल सहब मुस्कुरा दिये उन्होंने घायल तीतर को देखा उसका एक पंक तूट गया था अब शायद ही वो उड़ सके जाओ तबाईयों का बक्सा लेकर आओ जी बिशन तोड़ कर बक्सा ले आया ये लिजिए ला दे मुझे ये देखे ये देखे ये देखे हाँ यह काफी खून है हो गया करनल दत्ता ने दीतर के पैरों का जखम साफ किया फिर दवाई लगा दिया पंक खो पहला कर टेप लगा दिया ताकि वो जादा हिले डुले नहीं फिर उन्होंने बिशन से कहा बिशन जी अगर तुम इसे गेंदे के पत्तों का रस दिन में दो तीन बार पिलाओगे तो ये जल्दी ठीक हो जाएगा जी तब तक बहु जी एक कटोरी में दल्या ले आई और तीतर को दल्या खिलाते हुए बोली इसे रोज दल्या भी खिला नो बिशन तीतर को दल्या बहुत पसंद होता है तब तो ये बिशन के पीछे पीछे ही गोमता रहेगा करनल ने हस्ते हुए कहा अच्छा बिशन तुम जानते हो तीतर कैसे बोलता है बहु जी ने पूछा बिशन ने अपने हाथों को मुह पर रख कर तीतर की आवाज निकाली क्लिन दत्ता ठाहा का मार कर हस पड़े बहु जी भी मूपर पल्लू रख कर हसने लगी बिशन भी हसता हुआ हिरन की तरह छलांगे लगाता तीतर के साथ वहां से अपने घर की ओर भाग चला बिशन की दिलेरी अभियाप सुन्वहे थे कारिक्रम पाट समन में डौक्टर लता पांडे आलेक प्रतिभानात नर्माण संचालन प्रभुदयाल खट्टर कलाकार राजिश्री त्रिवेदी नीरज्यादव शांती एसकालरा प्रविन शर्मा और श्यस धन्यकन दीपक पा नर्माण संपाधन किवं तोस्टी वंदरह अरिमर्दन